खुद ही को कर बुलंद इतना के हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। अल्लामा इकबाल का ये शेर बरेली के सेतल नगर पंचायत अध्यक्ष कम्बर एजाज शानू पर सही बैठता है और सही क्यों ना बैठे, उनकी शख्सियत ही कुछ ऐसी है जिसकी शुरुआत साल 2013 से हुई, जब पूरी UP में उनको सबसे कम उम्र का चेयरमैन चुना गया।
उत्तर प्रदेश में सबसे कम उम्र के चेयरमैन बन गए, लेकिन इसके साथ साथ मेरी जिम्मेदारी बहुत बढ़ गई।
बाद में उन्होंने बिजली के क्षेत्र में मोबाइल ट्रांसफार्मर, सड़कों को जगमगाने के लिए लाइट की व्यवस्था और इन सबसे बढ़कर पावर हाउस का निर्माण करवाया।
हमारे यहाँ पहले लाइट की बहुत दिक्कत थी, ट्रांसफार्मर फूक जाता था तो 10-10, 12-12 दिन बिजली नहीं आ पाती थी।
चेयरमैन कम्बर एजाज शानू यही नहीं रुके, क्योंकि उनके नाम में एजाज लगा था, जिसका मतलब तरक्की से होता है, जिससे प्रेरित होकर उन्होंने 800 लोगों का मोतियाबिंद का ऑपरेशन कराया। साथ ही अब तक 15 से ज्यादा बार अपना खून भी डोनेट किया।
मैंने अपना लगभग 15 से 16 बार ब्लड डोनेट किया। कभी भी किसी गरीब का दर्द मुझसे नहीं देखा जाता।
वक्त गुजरता गया और कम्बर एजाज शानू शिक्षा के क्षेत्र में भी काम करते रहे। यही वजह है साल 2016 में लड़कियों के लिए गर्ल्स इंटर कॉलेज का निर्माण करवाया। साथ ही 2 शादी हाल बनवाकर कस्बे को एक बड़ी सौगात दी और साफ सफाई के भी तमाम इंतजाम किए। यही वजह है सेतल नगर पंचायत को बरेली में स्वच्छता के क्षेत्र में पहला स्थान मिला और कोरोना काल में मार्च से ही कस्बे में छिड़काव का इंतजाम भी किया गया।
एक बारात घर नगर पंचायत में बनवाया। हिंदू धर्म में जो 10वां संस्कार होता है, 10वें कार्यक्रम होता है, उसकी एक बहुत बड़ी मान्यता होती है। वो स्टेशन रोड पर मैंने एक 10वां स्थल बनवाया।
बाद में पेयजल को लेकर बेहद संजीदा रहे कम्बर एजाज शानू ने तमाम धार्मिक स्थलों पर पानी का इंतजाम भी किया और कस्बे की हर सड़क को नया रंग रूप भी दिया। साथ ही लोगों के घूमने फिरने के लिए स्विमिंग पूल का भी निर्माण कराया। लेकिन कम्बर एजाज शानू अपने इन कामों पर यही नहीं रुकना चाहते हैं और दोबारा मिली जीत से पिछली बार से ज्यादा और काम करवाना चाहते हैं, जिसमें एक पार्क का निर्माण उनका सपना है, जिसको लेकर वो बेहद संजीदा हैं। लेकिन राज्य सरकार से फंड नहीं मिल पाने के कारण अब तक पार्क मुकम्मल तस्वीर के रूप में नहीं बन पाया है। फिलहाल अपने 8 साल के कार्यकाल में कम्बर एजाज शानू ने अपने काम से तमाम लोगों का दिल जीता है। वो अपने शब्दों में कहते हैं उनको किसी की मदद करके दिली सुकून हासिल होता है।
कभी भी किसी गरीब का दर्द मुझसे नहीं देखा जाता और मैंने तमाम ऐसे गरीब लोगों की, लगभग उनके एक एक गरीब आदमी के ऑपरेशन में मैंने 50-50 हज़ार रुपये खर्च कर दिए होंगे।